एनाटॉमी फिजियोलॉजी की हमारी क्लास चल रही है। Digestive system यानी पाचन तंत्र के बारे में हम लोग जानेंगे कि हमारा फूड जो है कैसे बॉडी में एब्जॉर्ब होता है, किस तरीके से ब्रेकडाउन होता है और कैसे वो डाइजेस्ट किया जाता है हमारी बॉडी के द्वारा। कि हमारा जो सेलुलर पार्ट है, जो मैकेनिज्म है कि भाई हमारा बॉडी को जो एनर्जी चाहिए, चाहे वो प्रोटीन हो, चाहे वो न्यूट्रिशन हो, चाहे वो लिपिड्स हो, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट हो, चाहे वो विटामिन हो, जो हम बाहर से ले रहे हैं, बाहर फूड मटेरियल से ले रहे हैं, किसी भी टाइप का फूड हो सकता है, वेजिटेरियन फूड हो सकता है, नॉन वेजिटेरियन फूड हो सकता है, किसी भी तरीके का जूस या लिक्विड हो सकता है, फ्रूट जूस हो सकता है, मिल्क हो सकता है या फिर मिनरल वाटर भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो हम बाहर से लेते हैं हमारी बॉडी के सेल्स को रिक्वायर्ड है ग्रो करने के लिए, डेवलप करने के लिए। तो किस तरीके से Digestive system जो है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। यहाँ पे कौन-कौन से ऑर्गन हैं, कहाँ से Digestive system शुरू होता है, कहाँ जाके वो ख़त्म होता है, कैसे हमारा फूड जो है वो बिल्कुल सॉलिड फॉर्म से एक लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होता है, फिर वापस से सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, क्या उसमें कलर चेंजेस देखने को मिलता है, कहाँ वो एब्जॉर्ब होता है, कहाँ वो डाइजेस्ट होता है, कहाँ वो ब्रेकडाउन होता है, ये सारा हम आज Digestive system के अंदर में पढ़ेंगे। Digestive system क्या है? Digestive system जो है वो हमारे एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिशन को कहा जाता है, जो कि किसके द्वारा किया जाता है, तो हमारी बॉडी में प्रेजेंट सेल के द्वारा किया जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी बॉडी जो है वो जो हम खाना खा रहे हैं उसको डायरेक्ट वहाँ से न्यूट्रिशन ले ले, ये पॉसिबल नहीं है। अब मान लो कोई विटामिन अगर किसी फ्रूट में है तो हमारी बॉडी उस विटामिन को एब्जॉर्ब करने के लिए एक प्रोसेस से गुजरेगा। वो फूड प्रोसेस का मतलब है कि वो उसको मॉलिक्यूलर ब्रेकडाउन करना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है ना कि हमने केला खाया और सीधा वो केले में जो जो चीज़ें प्रेजेंट थी वो सारी सेल को चली गई, नहीं, केले में जो चीज़ें प्रेजेंट थी वो पहले मॉलिक्यूलर लेवल पे तोड़ी गई। तोड़ने, तोड़ने का मतलब है यहाँ ऐसे समझ लो कि भाई आपने क्या करना है, खिचड़ी खानी है, तो एक तरीका तो ये है जी दाल चावल एक ही में मिला के कुकर में बैठा दो, खिचड़ी तैयार हो गई। और आपसे कहा जाए कि अब इस खिचड़ी में जो जो चीज़ें आपने दाल डाली है, मूंग की दाल, अरहर की दाल, चने की दाल, अब इसको सेपरेट कर दो। तो सेपरेट करने में क्या लगेगा, टाइम लगेगा। टाइम कैसे लगेगा, तो कलर के बेसिस पे सेपरेट करोगे या साइज़ के बेसिस पे सेपरेट करना शुरू करोगे, तभी आप उसको अलग-अलग करके खा सकते हो। तो ऐसे ही हमारा बॉडी सिस्टम है। अगर कोई फ्रूट या फूड हम लोग खा रहे हैं और उसमें से उसको कोई न्यूट्रिशन चीज़ें या कोई वैसी जो चीज़ें जो हमारी बॉडी को रिक्वायर्ड है अगर वो चाहिए होगा, तो सबसे पहले वो उसको न्यूक्लियर यानी छोटे स्मॉल केसेस पे, मॉलिक्यूलर बेसिस पे उसको ब्रेक डाउन करेगा। यानी जो हम फूड खाते हैं वो डायरेक्टली हमारे सेल के द्वारा यूटिलाइज नहीं किया जाता है, पहले वो एक प्रोसेस से गुजरता है, जिस प्रोसेस का नाम होता है डाइजेस्टिव ट्रैक, अ, सिस्टम प्रोसेस, जो कि क्या करता है, फूड को एकदम छोटे भाग में, मतलब मॉलिक्यूलर भाग में तोड़ता है। जैसे आप कोई चीज़ खा रहे हो, कोई फ्रूट खा रहे हो, वो मीठा है खाने में तो उसमें स्वीट भी है, यानी शुगर की मात्रा भी है। फिर वो अगर खट्टा है खाने में तो उसमें क्या है, विटामिन सी भी होगा और उसमें अलग-अलग, अ, मिनरल्स, वाटर भी होगा। अगर जूसी है फ्रूट तो उसके अंदर वाटर मॉलिक्यूल भी प्रेजेंट होंगे। तो इन सबको वो पहले अलग-अलग फॉर्मेट में तोड़ेगा, उसके बाद वो सेल के द्वारा यूटिलाइज किया जाएगा। अब सब्सटेंस जो हमारी बॉडी में एक्सेप्ट होता है वो क्या करता है, आपके फूड के स्ट्रक्चर को चेंज होने के बाद ही वो डाइजेशन फॉर्म में आता है।
कैसे बॉडी में ट्रांसफ़र किया जाता है? तो ब्लड स्ट्रीम के द्वारा हमारी बॉडी में वो चीज़ ट्रांसफ़र की जाती है। कहाँ से ट्रांसफ़र की जाएगी? तो सबसे पहले आपकी बॉडी जो है वो एब्जॉर्ब करेगी, आपके खाने को एब्जॉर्ब करेगी। खाने को एब्जॉर्ब करने का मतलब है यहाँ पे कि भाई पहले जो सॉलिड खाना था वो एक छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट होगा। वो छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट होने के बाद हमारी बॉडी के कुछ ऑर्गन के अंदर जाएगा, वो कुछ ऑर्गन वहाँ से कुछ जूसेस निकालेंगे, उसको और छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ेंगे, मॉलिक्यूलर लेवल पे तोड़ेंगे। मॉलिक्यूलर लेवल पे तोड़ने का यहाँ मतलब है कि बिल्कुल उस पार्ट में तोड़ देना जहाँ सिंगल सिंगल मॉलिक्यूल एक चेन की फॉर्म में रन कर सके। और यहाँ अगर आपको मॉलिक्यूल का पार्ट समझ में नहीं आ रहा है तो मॉलिक्यूल के बारे में बता देता हूँ। जैसे आपका कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, ठीक है, आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, ये सारे मॉलिक्यूलर लेवल के सब्सटेंस है। मॉलिक्यूलर पावर होती है इसमें, एटॉमिक मास होता है इसमें। तो ऐसे ही हमारा जो फूड है वो मॉलिक्यूलर लेवल पे ब्रेकडाउन होता है और उस मॉलिक्यूलर लेवल पे ब्रेकडाउन होने के बाद हमारे बॉडी के द्वारा एक पर्टिकुलर ऑर्गन है, वो Digestive system में हम आगे बताएंगे आपको कि कौन सा वो पर्टिकुलर ऑर्गन है जिससे वो एब्जॉर्ब किया जाता है और फिर वो ब्लड स्ट्रीम में मूव होता है। ब्लड, ब्लड स्ट्रीम में मूव कराने के लिए कार्डियोवास्कुलर सिस्टम हमने पढ़ा था, उसमें हमने जाना था कि हमारी जो हार्ट है वो रिस्पॉन्सिबल है हमारे ब्लड को सप्लाई करने के लिए और उसके अंदर जितने भी चीज़ें प्रेजेंट होगी वो उसी के बेसिस पे सप्लाई होगा। तो यहाँ Digestive system में जो एब्जॉर्प्शन होता है, जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है, वो किसका होता है? तो न्यूट्रिशन का होता है, ब्लड के द्वारा किया जाता है, एब्जॉर्प्शन की जाती है, वो एक ऑर्गन है पर्टिकुलर, वो एब्जॉर्ब करता है, वो आगे आपको पढ़ने को मिलेगा, समझने को मिलेगा। और डाइजेस्टिव एब्जॉर्प्शन जो है वो दो मेन तरीके से किया जाता है, यानी दो ऐसे मेन ऑर्गन हैं जो कि आपके खाने में से चीज़ों को निकाल लेते हैं, निचोड़ लेते हैं, सक कर लेते हैं, चूस लेते हैं वहाँ से। जैसे तौलिया पानी, जैसे कहीं पानी गिरा है, आप वहाँ पे टिश्यू पेपर रख देते हो तो पानी उस टिश्यू पेपर में एब्जॉर्ब हो जाता है। ऐसे ही वो लिक्विड जब फॉर्म में हमारा खाना जो है वो लिक्विड काइम और चाइम की फॉर्म में कन्वर्ट होता है। ये टेक्निकल वर्ड बोल रहा हूँ, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। फूड जो है लास्ट में आपका सूप की तरह हो जाता है, जिसको हम काइम और चाइम के नाम से जानते हैं। ये काइम और जो चाइम है ये बेसिकली एब्जॉर्ब किया जाता है आपके इंटेस्टाइन के द्वारा, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के द्वारा। तो अब आगे समझते हैं कि हमारे Digestive system में कौन-कौन से पार्ट्स आते हैं। डाइजेस्टिव ऑर्गन यानी बहुत सारे अब ऐसे पार्ट हैं डाइजेशन के अंदर, जो Digestive system है उसमें मल्टीपल डाइजेस्टिव ऑर्गन आते हैं। कुछ तो डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होते हैं डाइजेशन के, कुछ इनडायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होते हैं डाइजेशन में। Digestive system जो है एक लॉन्ग मस्कुलर ट्यूब है। मस्कुलर ट्यूब का मतलब है यहाँ पे कि मसल्स से बनी हुई एक ट्यूब है, पाइप है, जिसमें क्या होता है वो माउथ से शुरू होती है, हमारे मुंह से शुरू होती है और एनस के पास जाके खत्म होती है। ठीक है, जहां से स्टूल पास होता है बॉडी का, वहां पे जाके वो खत्म होती है। और इस पूरे ट्यूब का जो हमारा नाम है वो कहा जाता है एलिमेंट्री कैनाल के नाम से ये जानी जाती है। इसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स आते हैं, अंदर मतलब इस ट्रैक में जो जहां से ये शुरू हुआ है, ये जुड़ा हुआ है कई सारे ऑर्गन के साथ, और इसके साथ में बहुत सारे ऑर्गन सबक्यूटेनियसली मतलब उसके साथ में जुड़े हुए हैं, जिससे डाइजेशन में हमारी हेल्प होती है। अब जानते हैं कि हमारा एक एक ऑर्गन किस तरीके से क्या काम करता है। अब सबसे पहला ऑर्गन जो आता है वो आता है आपका माउथ, जिसको हम ओरल कैविटी के नाम से भी जानते हैं। ओरल कैविटी के अंदर क्या क्या होता है तो टंग होती है, सलाइवरी ग्लैंड होता है और तिथ होता है। ये तीन चीज़ें मेजर पार्ट है हमारे। क्या क्या करता है, सलाइवरी ग्लैंड जो है वो सलाइवा प्रोड्यूस करता है, जिससे जो हमने सॉलिड पार्ट खाया है वो हल्का सा लिक्विड फॉर्म में, स्मूथ फॉर्म में हो जाए। एलिमेंट्री कैनाल की सबसे स्टार्टिंग एंट्रेंस पॉइंट होता है हमारा माउथ, यानी स्टार्टिंग का पॉइंट होता है। यहाँ से डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो मैकेनिकल ब्रेकडाउन, यानी हमारा दांत जो है उसको तोड़ के पीसता है, चुई करता है, ठीक है। टंग जो है उसको क्या करती है, मिक्स करती है हमारे सलाइवा के साथ, और वो जब सलाइवा के साथ में हमने खाना खाया, फॉर एग्जाम्पल हम सबसे एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि भाई मैंने एप्पल खाया, अब एप्पल का मैंने एक पीस अपने मुंह में डाला तो हमारा जो एप्पल है वो सबसे पहले टीथ के द्वारा क्रश किया गया, उसको ब्रेक डाउन किया गया, मैकेनिकली तोड़ा गया, उसको बिल्कुल चटनी जैसा बनाया गया दांतों के द्वारा। अब उसके बाद वो चटनी जैसा जब बन गया तो उसके बाद हमारा सलाइवरी ग्लैंड मिल मिलान प्रोड्यूस हुआ, साथ ही साथ में चुई करते वक्त सलाइवा भी निकला और टंग ने उसको साथ साथ में मिक्स करना भी शुरू किया सलाइवा के साथ। वो मिक्स होने के बाद बोलस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। वो बोलस फॉर्म क्या करता है, फिर फूड आगे मूव करता है। अभी हम सलाइवरी ग्लैंड के बारे में भी पढ़ेंगे। यहाँ माउथ यानी ओरल कैविटी का एक बेसिक पार्ट जो टीथ है उसने क्या किया, मैकेनिकल ब्रेकडाउन किया है आपका। मैकेनिकल ब्रेकडाउन कैसे होता है, तो च्युइंग करने से, चबाने की वजह से वो क्या होता है, पीस जाता है। जैसे गेहूं को हम लोग चक्की में जाके आटे में कन्वर्ट कर देते हैं, पाउडर में कन्वर्ट कर देते हैं। चना है हम उसको घर में पीसते हैं तो वो सत्तू में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। जो हम कोई भी सॉलिड चीज़ को पीस देते हैं यानी उसको क्या करते हैं, क्रश कर देते हैं, तो वही क्रशिंग का जो काम है वो हमारा यहाँ पे टीथ कर रहा है डाइजेस्टिव ऑर्गन में। अब यहाँ सलाइवरी ग्लैंड का क्या काम है, तो सब लिंगुअल, सब मैंडिबल और पैरोटॉइड, ये मेन जो है आपके क्या करता है, ये एक म्यूकस फॉर्मेशन से सिक्रीटेड होते हैं, ठीक है। इसमें क्या, इसका काम क्या है कि जो हमारे टीथ के द्वारा क्रश किया गया फूड है उसको क्या करता है, ये सलाइवरी ग्लैंड मिक्स होता है किसके हेल्प के द्वारा, तो टंग के हेल्प के द्वारा ये हमारा मिक्स हो जाता है और इसको सॉफ्ट बोलस फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। यहाँ टर्म जो यूज़ कर रहा हूँ बोलस, ये खाने की एक फॉर्म होती है जब दांतों के द्वारा फूड को क्रश कर दिया जाता है और टंग के द्वारा सलाइवरी ग्लैंड की हेल्प से उसको एक बोलस अंडाकार शेप में बदल दिया जाता है। अब आ जाता है फेरिंग्स। फेरिंग्स जो है आपका कॉमन पाथवे है जहाँ पे एपिग्लॉटस जो है वो प्रेजेंट रहता है। फेरिंग का काम क्या होता है, लोकेशन देना है। ये बेसिकली कहाँ पे प्रेजेंट है, तो हमारे ओरल कैविटी में प्रेजेंट होता है। पैसेज यानी यहाँ से हमारी फूड का जो प्रोसेस है, थोरेक्स का जो पार्ट है, ये फेरिंग्स थोरेक्स के पार्ट के अंदर में आता है। ये क्या करता है, एपिग्लॉटस की हेल्प से क्या करता है, आपके फूड को एक प्रॉपर ट्रैकिया यानी विंड पाइप में जाने से रोकता है और ओइसोफेगस में ट्रांसफर करने में हेल्प करता है। यहाँ पे ये क्या है, वाटर को स्वॉलो और फूड को स्वॉलो करने में हेल्प करता है। स्वॉलो का मतलब है ये एक रिथमिक मूवमेंट फॉर्म करता है। रिथमिक मूवमेंट का मतलब होता है wave like structure movement. Wave like structure movement का क्या है, तो मसल जो है वो वेव की तरह चलेगी और वेव का काम क्या होगा यहाँ पे कि वो जो वेव है, अब यहाँ पे अगर कोई खाना है तो वो उसको आगे पुश करेगा।
ठीक है, उसको आगे की तरफ पुश करना शुरू करेगा खाने को, तो क्या होगा कि आपका खाना जो है वो बहुत ईजिली डाइजेस्ट हो पाएगा। समझ में आ रही है बात?
Yes sir.
भाई जैसे मान लो एक पाइप है, ठीक है, इसको ऐसे समझ लो एक पाइप है, पाइप में एक पत्थर फंस गया, तो पत्थर फंस गया तो हम क्या करते हैं, उसको पाइप को दबाते हैं, दबाते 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 उसको दूसरे छोर तक लेके आते हैं, वहाँ से वो निकल जाता है, करेक्ट?
जी।
या पीछे से प्रेशर, कोई हवा का या पानी का प्रेशर मारते हैं, तो हमारी बॉडी में कोई प्रेशर तो जा नहीं सकता, ठीक है। तो क्या होता है वहाँ पे हमारी बॉडी मूव करती है ऑटोमेटिकली। या खाना खाते वक्त कभी-कभी होता है कि हम कुछ कोर खाना खा रहे होते हैं, वो फंस जाता है, तो हम पानी पी लेते हैं, बोलते हैं ना कि पानी पी लो तो नीचे चला जाएगा, अंदर चला जाएगा पेट में, बोलते हैं, यस और नो? या आप मेडिसिन खाते हो तो आपने देखा होगा जब हम मेडिसिन खाते हैं तो हमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, क्यों? क्योंकि वो मेडिसिन जो है वो एक तो सॉफ्ट नहीं होती है, बोलस फॉर्म में नहीं होती है, सलाइवा के साथ मिक्स नहीं होती है, तो उसको आ, अंदर स्वॉलो करने के लिए हमें एक लिक्विड फॉर्म की ज़रूरत होती है, तो हम वाटर के साथ उसको स्वॉलो करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो वेव लाइक स्ट्रक्चर मूवमेंट है, जिसे हम रिथमिक मूवमेंट कहते हैं, खाने के टाइम पे या पानी पीने के टाइम पे जो आपका फेरिंग्स है वो क्या करता है कि आपके ट्रैकिया को एपिग्लॉटस के हेल्प से क्लोज कर देता है, यानी विंड पाइप को क्लोज कर देता है, और हमारा जो खाना है वो ऑइसोफेगस यानी फूड पाइप में आसानी से स्वॉलो हो पाता है, जा पाता है, जिससे एक तो सेपरेशन बना रहता है और हमारे को आ, कहते हैं कि भाई पानी, कहते हैं ना कि आ, आम भाषा में बोलते हैं फंदा लग जाना या हिचकी आना या गले में फंस जाना कोई चीज़, तो वो चीज़ नहीं होते, वो स्मूथली आपका जो चीज़ जहाँ जाना चाहिए, भाई सांस ले रहे हैं तो आपका ट्रैकिया ओपन कर देगा एपिग्लॉटस, खाना खा रहे हैं तो आपका ऑइसोफेगस ओपन कर देगा, यानी ये एक डोर, दरवाजे की तरह काम करता है, ठीक है। और एपिग्लॉटस का एक इंपॉर्टेंट रोल और होता है, भाई हम सांस लेने के बाद जब बोल रहे होते हैं तो उस टाइम पे भी वो क्या करता है, ट्रैकिया को ओपन करके रखता है, जिससे हमारा जो हॉइड है, हॉइड बोन जो है या वो जो वॉइस बॉक्स है, ठीक है, लैरिंग जो है, उसमें से ये पर्टिकुलर एक प्रेशर, एक सर्टेन एंगुलर पे मसल्स वर्क करती है तो आवाज़ भी निकालने में हेल्प करता है। यानी एपिग्लॉटस का वर्सटाइल रोल है यहाँ पे, ठीक है। खाना खाने में भी रोल है, सांस लेने में भी रोल है, बोलने में भी रोल है। ऐसे ही हमारी जीभ का है, टंग जिसे बोलते हैं, बोलने में भी रोल है बहुत इंपॉर्टेंट, खाना डाइजेशन करते वक्त भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, मिक्सिंग का काम कर रही है यहाँ पे, टेस्ट का काम कर रही है यहाँ पे। तो एक ऑर्गन जो है वर्सटाइल काम कर रहा है यहाँ पे। Digestive system में जो या फेरिंग्स है उसका काम जो मेन है कि आपके एपिग्लॉटस के साथ वर्क करता है साइमल्टेनियसली, जिससे आपका खाना प्रॉपरली सही पाइप में, सही फूड पाइप में, ऑइसोफेगस में ट्रांसफ़र हो सके, गलत फूड पाइप में, सॉरी गलत ट्रैकी ट्रैकिया में यानी आपके विंड पाइप में ना जाए।
ऑइसोफेगस, ऑइसोफेगस जो है फूड पाइप के नाम से भी जाना जाता है। ये क्या करता है, ये खाने को रिसीव करता है आपके कहाँ से, फेरिंग्स से रिसीव करता है। फेरिंग का काम क्या था, एपिग्लॉटस के साथ मिलके खाने को उसको सही डायरेक्शन में यानी फूड पाइप में पहुंचाने का काम था। उसके बाद ऑइसोफेगस के अंदर रिथमिक वेव लाइक मूवमेंट जो कि मैंने बताया वो मूव करता है, जिससे आपका जो बोलस का फॉर्म है, खाने का जो बोलस फॉर्म है वो आपका प्रॉपरली स्टमक के अंदर जा सके। और एनलार्ज्ड जो पोर्शन है आपका एलिमेंट्री कैनाल का, वो क्या है, रिसीव करता है फूड और वाटर को ऑइसोफेगस, ठीक है। स्मूथ होल्ड जो फूड है, मतलब ये खाना जो है बहुत ही स्मूथ फॉर्म में बना होता है। कैसे बना होता है, तो सलाइवरी ग्लैंड की हेल्प से वो स्मूथ हो गया होता है। फिर वो खाना जाता है आपके स्टमक में। स्टमक में क्या करता है, तो वो काइम और चाइम की फॉर्म में कन्वर्ट होता है। काइम और चाइम में कैसे कन्वर्ट होता है, तो जो डाइजेस्टिव आपके जूसेज हैं जो कि लीवर और पेनक्रिया के द्वारा सिक्रीट किए जाते हैं, ये जाके आपके स्टमक में मिलते हैं एक पाइपलाइन के थ्रू, और वो पाइपलाइन के थ्रू खाने को क्या करते हैं, और लिक्विफाइड करते हैं। स्टमक क्या करता है, म्यूकस फॉर्म करता है, एच सी एल प्रोड्यूस करता है, ठीक है, अलग-अलग जूसेज आते हैं लीवर और पेनक्रिया से। तो जो अभी खाना बोलस फॉर्म में था वो बोलस फॉर्म से कन्वर्ट हो जाता है काइम और चाइम की फॉर्म में। देखने में वो खाना आपको सूपी टाइप का, जैसे हम सूप बनाते हैं वैसा वो सूप की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और वो काइम और चाइम जो है वो क्या होता है, वो मिक्स होता है अब हमारे स्टमक के अंदर, और डाइजेस्टिव जूस मिलते हैं उसके साथ में। तो कैसे मिक्स होता है, तो हमारा जो स्टमक है वो भी क्या करता है, रिथमिक मूवमेंट परफॉर्म करता है। रिथमिक मूवमेंट अगेन बोल रहा हूँ, वेव लाइक मोशन को रिथमिक मूवमेंट कहते हैं। अब जो हमारा पैलोरिक है, ये मसल्स है बेसिकली, पैरोलिक मसल जो है प्रेजेंट रहता है हमारे स्टमक में। स्टमक में क्यों प्रेजेंट रहता है कि जो हमारा फूड है बोलस की फॉर्म में जो फूड आया है वो अभी भी सेमी सॉलिड है। सेमी सॉलिड का मतलब है क्रश तो हो गया है लेकिन अभी भी कुछ वो सॉलिडिफाइड है, अभी वो सूप में कन्वर्ट नहीं हुआ है, यानी आपके काइम या चाइम में कन्वर्ट नहीं हुआ है। तो उसको कन्वर्ट करने के लिए क्या होता है, स्टमक के अंदर ये दो मसल खाने को रोक के रखती हैं। अब ये दो मसल खाने को जब रोक के रखती हैं तो इसके अंदर जूसेज आते हैं। फिर ये रिथमिक मूवमेंट, यानी आप ऐसे समझ लो कि आपने एक गुब्बारे के अंदर दो चम्मच कलर डाला कोई सा भी और उसमें पानी भर दिया, अब आप उस गुब्बारे को हिला रहे हो, ठीक है, तो वो वेव लाइक स्ट्रक्चर की तरह मूव करेगा, ठीक है। जब वेव लाइक स्ट्रक्चर की तरह मूव करेगा तो कलर उसमें प्रॉपर मिक्स होगा अंदर, ठीक है। तो वैसे ही मिक्सिंग जो है हमारा स्टमक करना शुरू करता है, जो उसके अंदर जूसेज आते हैं तो वो वेव लाइक स्ट्रक्चर परफॉर्म करता है और वो क्या करता है, उसको एब्जॉर्ब, उसको मिक्स करना, यानी जो फूड है, जो बोलस की फॉर्म में फूड है उसको काइम और चाइम की फॉर्म में कन्वर्ट करता है, जो कि आपकी सूपी फॉर्म हो जाती है, बिल्कुल सूप की तरह दिखाई देने लगता है वो खाना। अब हमारा यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, जो कि अटैच रहता है आपके स्टमक से, किसकी हेल्प के द्वारा, तो पोलरिक पाइलोरिक स्फिंक्टर ये मसल्स है, ठीक है, जो आपके स्टमक में रहती है, जिससे खाना जो है स्टमक में कुछ टाइम तक रुकता है और बोलस फॉर्म से काइम के फॉर्म में कन्वर्ट होता है। अगर हम बात करें स्मॉल इंटेस्टाइन की तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करके रखिएगा। 27 फीट लॉन्ग ये रहती है, अबाउट 27 फीट यानी 27 फीट लंबी आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन रहती है। और पहले पार्ट को, स्मॉल इंटेस्टाइन के पहले पार्ट को हम डुडेनम कहते हैं, जो कि 10 से 12 इंच की होती है अप्रॉक्सीमेटली। 12 इंच का मतलब हो गया कम से कम एक फीट, ठीक है, 10 से 12 इंच की ये आपकी रहती है लॉन्ग। इसमें क्या क्या कनेक्ट रहता है, तो उसमें से आपका जूसेस कनेक्ट रहते हैं, यानी लीवर के साथ और पेनक्रिया के साथ, गॉल ब्लैडर के साथ ये डुडेनम वाला पार्ट है, ये कनेक्टेड रहता है, जिससे जूसेस जो आपके लीवर, पेनक्रिया और गॉल ब्लैडर में सिक्रीट, वहाँ से जो प्रोड्यूस हुए हैं, जो सिक्रीट होके जा रहे हैं, वो स्टमक में जाके मिलते हैं और फूड जो वहाँ प्रेजेंट है उसको काइम यानी केमिकल ब्रेकडाउन के लिए, यानी काइम बनाने के लिए, काइम और चाइम बनाने के लिए उसको परफॉर्म कन्वर्ट करने के लिए वहाँ पे जो डुडेनम का जो पार्ट है वो अटैच करके रखता है लिवर, पेनक्रिया और गॉल ब्लैडर को, जिससे हमारा जो फूड है, बोलस फॉर्म का जो फूड है वो कन्वर्ट हो जाता है काइम और चाइम में। और यहाँ पे आपका जो डाइजेशन है यानी process of breakdown, process of breakdown जो है खाने का, यानी टूटना जो है, ये कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ के बाद आगे जो है स्मॉल इंटेस्टाइन जो है वो एब्जॉर्प्शन का काम शुरू करेगा। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, तो सबसे पहला आपका प्रोजेक्शन होता है एलिमेंट्री कैनाल का। यहाँ पे प्रोजेक्शन क्या है, सॉरी पोर्शन है, प्रोजेक्शन कह रहा हूँ, जो आपका एलिमेंट्री कैनाल का पोर्शन है जो लार्ज इंटेस्टाइन का, वो है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन, सॉरी जो एलिमेंट्री कैनाल है उसका सबसे जो पोर्शन, मेजर पोर्शन है जहाँ से एब्जॉर्प्शन शुरू हो रहा है, वो है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन। यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपकी एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं, किसके द्वारा, तो विलाइज के द्वारा की जाती है। विलाइज क्या है, आपने देखा होगा टावल जो होता है उसमें हमारे थ्रेड से निकले होते हैं, ठीक है, वो विलाइज जो है वो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है। वहाँ से जब जूस यानी काइम और चाइम जो है खाने का जब वो मूव करना शुरू करता है तो हमारे वेलाइज में बहुत सारी कैपिलरीज जो हैं वो अटैच रहती हैं, वहाँ से वो एब्जॉर्प्शन सोखने का काम शुरू करती हैं और वो जो ब्रेकडाउन फूड है हमारा, वहाँ से जो जो रिक्वायर्ड उनको सामान है जो चाहिए, शुगर चाहिए, प्रोटीन चाहिए, लिपिड चाहिए, विटामिन चाहिए, मिनरल चाहिए, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, फैट चाहिए, जो भी चाहिए वो मॉलिक्यूलर फॉर्म में वहाँ से ब्लड के अंदर आना कैपिलरी के द्वारा शुरू कर दिया जाता है। और जैसे ही वो कैपिलरी के द्वारा शुरू किया जाता है तो 80% फूड का जो एब्जॉर्प्शन है वो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद बचा हुआ 20% आपका लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है वो वाटर एब्जॉर्प्शन किया जाता है लार्ज इंटेस्टाइन के द्वारा। अब आते हैं लार्ज इंटेस्टाइन पर।
लार्ज इंटेस्टाइन का क्या काम है? तो यहाँ पे ये अटैच होता है सबसे पहले तो स्मॉल इंटेस्टाइन के द्वारा, ठीक है। आपका इंटेस्टाइन जो है वो एब्जॉर्प्शन का काम कर रहा है। लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, जो अनएब्जॉर्ब्ड फूड है, यानी अभी उसमें मान लो थोड़ा बहुत 10-20 परसेंट वाटर रह गया है, 10-20 परसेंट मिनरल रह गया है, कुछ विटामिन रह गया है, तो यहाँ क्या होगा कि आपका जो खाने में से चीज़ें रह गई, वाटर रह गया, मिनरल रह गया, विटामिन कुछ रह गया थोड़ा मोड़ा, तो यहाँ पे वो चीज़ एब्जॉर्ब करी जाती है किसके द्वारा, लार्ज इंटेस्टाइन के द्वारा एब्जॉर्ब की जाती है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, म्यूकस जो है उसको छोड़ा जाता है, जो कि क्या करता है, फिशेज यानी स्टूल फॉर्मेशन जो है अब यहाँ पे ये होता है लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, यानी जो आपका अब वेस्ट प्रोडक्ट बच गया जो कि अब यूजेबल नहीं है, किसी भी तरीके का एब्जॉर्प्शन अब इसमें नहीं रह गया है, जो खाना है वो पूरा तरीके से आपका आपके बॉडी Digestive system के द्वारा बिल्कुल ले लिया गया है, कुछ बचा नहीं है उसके अंदर, तो जो स्टूल वाला पार्ट है यानी फिशेज वाला पार्ट है वो रह जाता है लार्ज इंटेस्टाइन के द्वारा और वो आगे फिर मूव किया जाता है रेक्टम में। लास्ट पार्ट है यहाँ पे रेक्टम, जो कि लार्ज इंटेस्टाइन द्वारा अब जो फिशेज था हमारा वो मूव कर दिया गया रेक्टम में। ये कि 6 से 8 इंचेस का होता है ये एलिमेंट्री कैनाल का ऑलमोस्ट लास्ट पार्ट होता है ये, जहाँ पे आपका जो स्टूल है, फिशेज जो है वो इकट्ठा होता है और फिर एलिमेंट्री कैनाल में इसमें एनस के द्वारा इसको बाहर बॉडी से आउट कर दिया जाता है, इजैकुलेट कर दिया जाता है। और ये जो पूरा प्रोसेस है डाइजेशन का 6 से 8 घंटे के आसपास का रहता है, यानी जब आप खाना खाते हो तो 6 से 8 घंटे ये पूरा प्रोसेस चलता है और आप फिर 8 घंटे के बाद 9 घंटे या 10वें घंटे में आप जाके स्टूल पास करते हो। कई लोग 12 आवर के बाद भी स्टूल पास करते हैं, डिपेंड करता है कि सबका Digestive system किस हिसाब से चल रहा है। किसी को खाना खाते ही 10-15 मिनट के बाद ही वॉशरूम जैसा फील हो जाता है, किसी को होता है खाना खाने के छः घंटे बाद वॉशरूम फील होता है, किसी को 10 घंटे बाद फील होता है। तो अप्रॉक्सीमेटली हम मान के चलते हैं कि 6 से 8 घंटे के बाद जो है आपका वो चीज़ क्या होगा, आपका फिनिश होता है सारा डाइजेशन का। अभी हम इसको यहीं पे रोकते हैं, आगे एसेसरी सब्सटेंस स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे जिसमें लिवर, गॉल ब्लैडर और पेनक्रिया रहेगा। Digestive system का इतना पार्ट उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। Keep studying, keep learning, thank you.